So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. National Bank for Agriculture and Rural Development की तरफ से recruitment निकल करके आ रही है फॉर 2022। गवर्नमेंट जॉब आपकी रहने वाली है। इन टोटल 161 वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, फुल टाइम Permanent जॉब आपकी रहने वाली है। सीटीसी भी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं। इनिशियली आपकी स्टार्ट में सीटीसी 70,000 पर मंथ की रहने वाली है। फाइनल ईयर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं अगर रिजल्ट आपका आ चुका है ऑन और बिफोर फर्स्ट सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ठीक है। तो मुझे लगता है ये बात तो क्लियर है फाइनल ईयर वालों के लिए। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। B B Tech in any branch apply कर सकते हैं क्योंकि bachelor's degree in any branch कहा गया है पीडीएफ में। साथ ही साथ B B Tech in specific branches वालों के लिए भी अलग से वैकेंसी निकाली गई है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरिया में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो जरा से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। वैसे मुझे लगता है कोई भी इस वीडियो को नहीं छोड़ने वाला है क्योंकि सभी के लिए अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। ये ऑफिशियल पीडीएफ है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो that applicants are invited from Indian citizens, यानी ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं for the positions of assistant manager in grade A position, ठीक है। यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन 18 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, कब तक चलेगा? सेवन्थ अगस्त तक चलने वाला है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर अब बात करते हैं सर जी एग्जामिनेशन के डेट्स कब और कैसे रहेंगे, एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या है वो भी बताऊंगा। और यहाँ पर आप टेंटेटिव डेट्स देख सकते हो, सेवेंथ सितंबर कहा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि कौन-कौन से डिफरेंट पोजीशंस निकाली गई है जनरल वालों के लिए। अब यहाँ पर बैचलर्स डिग्री यानी B B Tech in any branch apply कर सकते हैं, बट इसके अलावा सब जगह majority of the times B B Tech in specific branches कहा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो 80 वैकेंसी निकाली गई है फॉर the general और बाकियों के लिए अलग वैकेंसी है। इन टोटल 161 वैकेंसी बन जाती है। एएम राज भाषा यहाँ पर आप देख सकते हो 7 वैकेंसी अलग से निकाली गई है। चलिए अब आगे बात करते हैं। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे क्रूशियल भी है वो है यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सभी पोजीशंस के लिए अलग है, तो एक बड़ा सा यहाँ पर डिटेल पीडीएफ कहा गया है। दुखद बात यह है कि अगर आप मल्टीपल पोजीशंस के लिए फिट होते हो तब भी आप सिर्फ और सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने दो फॉर्म भर दिया तो उस केस में आपका लेटेस्ट फॉर्म ही कंसिडर किया जाएगा, उसके पहले के फॉर्म रिजेक्ट किए जाएंगे। और हर एक एप्लीकेशन के पीछे एप्लीकेशन फीस है, तो ये सोच समझ करके आप फॉर्म भरना, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि, अ, फाइनल ईयर वाले बच्चों के लिए यहाँ पर कहा गया है that in other words candidates whose final year या semester results have been declared after 1/7/2022 are not eligible, ठीक है। तो अगर आपको एलिजिबल होना है तो ऑन या बिफोर इस डेट के पहले आपका रिजल्ट्स आ चुका होना चाहिए। चलिए अब यहाँ पर डिटेल में बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन।
जनरल पोजीशन के लिए बैचलर्स डिग्री यानी बी बी टेक या other bachelors degree in any subject आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 60% मार्क्स होना चाहिए। सीजीपीए के बारे में आखिरी में बताया गया है, वो भी मैं बता दूंगा। और यहाँ पर S C S T P W D candidates के लिए 55% एग्रीगेट होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो अदर अगर आपके पास डिग्री है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, जैसे post graduate M B A P G D M है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए bachelors degree in agriculture engineering होना चाहिए, मिनिमम 60% मार्क्स होना चाहिए। S C S T, P W D applicants के लिए 55% मार्क्स होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो बाकी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। वैसे फिशरीज के लिए भी बैचलर्स डिग्री इन फिशरी होना चाहिए, फॉरेस्ट्री के लिए फॉरेस्ट्री का होना चाहिए, लैंड डेवलपमेंट सॉइल साइंस के लिए एग्रीकल्चर का होना चाहिए। और यहाँ पर आप नेक्स्ट देख सकते हो प्लांटेशन या हॉरी कल्चर, हॉर्टिकल्चर के लिए यहाँ पर हॉर्टिकल्चर की आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। सिविल इंजीनियरिंग वालों के लिए सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए, एनवायरमेंटल वालों के लिए एनवायरमेंटल साइंस की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। और फाइनेंस के लिए तो फाइनेंस का डोमेन हो गया। कंप्यूटर्स IT के लिए बैचलर्स डिग्री इन कंप्यूटर्स या फिर कंप्यूटर टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर एप्लीकेशन या IT कुछ भी चल जाएगा। अगर वो नहीं है तो पोस्ट ग्रेजुएट भी हो गया तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। एग्रीकल्चर मार्केटिंग के लिए सेम डिग्री होनी चाहिए, डेवलपमेंट मैनेजमेंट के लिए वर्क या डेवलपमेंट मैनेजमेंट की डिग्री मांगी गई है, ठीक है। अब जो यहाँ पर आखिरी में 7 वैकेंसी निकली थी assistant manager in grade A राजभाषा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर भाषा की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, जैसे bachelors degree from a recognised university in English और Hindi with Hindi and English as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट, साथ ही साथ पीजी डिप्लोमा इन ट्रांसलेशन आपके पास होना चाहिए। तो अगर वो सारी चीज़ है तो आप अप्लाई कर सकते हो, अगर नहीं है तो फिर मास्टर्स डिग्री इन हिंदी और यहाँ पर सब बताया गया है वो होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो master, masters degree in English with a minimum of 60% marks होना चाहिए and candidate must have studied Hindi as a main और elective subject in at least 2 years of the bachelors degree course, ठीक है। तो ये तो था पूरा का पूरा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। अब यहाँ पर सीजीपीए के टर्म्स में बात करें तो 60% यानी 6.75 CGPA out of 10 scale. वही अगर 55% के बारे में बात करें तो वो होता है 6.25 सीजीपीए आपका, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आप देख सकते हो skill of the work, nature of the work आपका यहाँ पर दिया गया है डिटेल में। एज लिमिट के बारे में बात करें तो 21 से 30 इयर्स का एज लिमिट कहा गया है। अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन मिल जाता है for the OBC, SC, ST, ex serviceman, PWD candidate, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका 3 फेज में होने वाला है। पहला फेज आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम, प्री एग्जाम के अंदर आपके 200 क्वेश्चन 200 मार्क रहने वाले हैं, 120 मिनट आपको दिया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाला है, इस चीज़ का नोट करना है। बाकी यहाँ पर दो सेक्शन बताया गया है, qualifying section and merit section. ये वाला सेक्शन काफी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बेसिस पर ही आपका यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग ऑफ the students होने वाला है और जो भी शॉर्टलिस्ट होंगे वो मेन एग्जाम के लिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और मेन एग्जाम में यहाँ पर दो पार्ट में बताया है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो जर्नलिस्ट यानी वो जो आपकी 80 vacancy bachelors degree in any branch वाले, उनके लिए यहाँ पर पेपर 1, पेपर 2 और रिस्पेक्टिव सिलेबस आगे पीडीएफ में दिया गया है, तो टेंशन मत लेना। फिलहाल पेपर पैटर्न देख लो। पार्ट 1 में आपका 3 क्वेश्चन 100 मार्क 90 मिनट आपको मिलने वाला है। पेपर 2 में 30 क्वेश्चन 50 मार्क 30 मिनट का ड्यूरेशन, और फिर ये डिस्क्रिप्टिव टाइप में 50 मार्क 90 मिनट और 6 क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। और 6 क्वेश्चन में से यहाँ पर दिया गया है आपको 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और पूरा का पूरा डिटेलिंग यहाँ पर बताया गया है। अच्छा, main examination for the post of specialist, तो यहाँ पर पेपर 2 में आपका ब्रांच स्पेसिफिक आ जाता है, बस यही थोड़ा सा चेंज है। और वो जो राजभाषा था जहाँ पर ट्रांसलेशन नेसेसरी था उनके लिए भी यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस है, ठीक है। अच्छा, आपका ये मेन एग्जाम होने के बाद फिर से शॉर्ट लिस्टिंग होगी और इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा। पेनल्टी होगा फॉर द नेगेटिव मार्किंग, ये सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो सिलेबस इन डिटेल यहाँ पर बताया गया है एक एक करके, जैसे पेपर 1 इंग्लिश में क्या-क्या चीज़ें रहने वाली है, paper 2 economics and social issues and agriculture and rural development E S I and A R D, इसके अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है ये सारी चीज़ बताई गई है। एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट के बारे में भी सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई है, कौन-कौन से टॉपिक्स है, क्या-क्या चीज़ रहने वाली है, तो एक डिटेल में सारी कुछ बातें बताई गई है। अच्छा, एक, अ, गवर्नमेंट जॉब के लिए जो अच्छी चीज़ रहती है वो ये है कि मतलब जनरल वालों के लिए बुरी चीज़ है बट रिजर्वेशन वालों के लिए अच्छी चीज़ है कि pre recruitment training P R T conduct किया जाता है for S C S T O B C P W D candidates, ताकि उनको एक आइडिया मिल जाए कि पेपर पैटर्न क्या रहता है, क्या-क्या चीज़ें अंदर पूछी जाने वाली है, ठीक है। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, अगर आपको इसमें पार्टिसिपेट करना है तो प्रॉपर एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी। सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन सेंटर, अक्सर बच्चे पूछते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि ऑल ओवर इंडिया यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर रखा गया है। तो फेज 1 प्री में आप देख सकते हो ये सारे सेंटर्स आपको मिल जाने वाले हैं और पेपर 2 मेंस के लिए आपको इतने सारे सेंटर्स आपको दिए गए हैं, ठीक है। फिर इंटरव्यू के लिए वो आपको बताएंगे कॉल लेटर के द्वारा, है ना, कि आपको कहाँ पर इंटरव्यू के लिए आना है। एप्लीकेशन फीस थोड़ा सा सैड पार्ट है, मैं नहीं कहूँगा थोड़ा, मैं तो ज़्यादा ही कहूँगा, क्योंकि यहाँ पर एट हंड्रेड रुपीज़ जनरल और बाकियों के लिए E W S O B C वालों के लिए एप्लीकेशन फीस है, प्लस जी एस टी, क्योंकि एक्सक्लूसिव जी एस टी इतना है तो अगर इंक्लूसिव होगा तो इससे ज़्यादा ही होगा। तो ये आपकी एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। वही अगर आप S C S T P W D हो तो 150 प्लस जी एस टी आपकी एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। एमोल्यूमेंट्स के बारे में बात करें, सैलरी तो आपकी 70,000 पर महीना रहने वाली है, ये मैंने स्टार्ट में ही बता दिया था। हाउ टू अप्लाई के लिए वेबसाइट पर जाकर के अप्लाई करना है, वेबसाइट के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो आप जाकर के अप्लाई कर सकते हो। आज से आप अप्लाई कर सकते हो क्योंकि 18 जुलाई से कहा गया है, 7 जुलाई तक यह एप्लीकेशन चलने वाला है। क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखनी है तो ये सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई है। फॉर्मेटिंग, पेपर का साइज, सिग्नेचर, ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रही होगी। Application registration before applying online, candidate should know all this things. Application process आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। पेमेंट के बारे में भी बताया गया है, ऑनलाइन पेमेंट आपको कैसे क्या करना है, उसके बाद स्कैन करके कैसे क्या अपलोड करना है, ठीक है। तो एक प्रॉपर वे में सब कुछ दिया गया है, तो पीडीएफ आराम से एक एक पॉइंट रेफर करना, क्योंकि फिर बाद में अगर गलत भरते हो तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप रिजेक्ट हो जाते हो, ठीक है। तो गलतियां मत करना। बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे मैसेज करते हैं सर अब क्या करें, तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। चलो, और यही था, बाकी कुछ इसके अंदर ऐसे डिटेलिंग है नहीं जो मैं हाईलाइट करके बता सकूं, बस start and last date of application date यहाँ पर दिया गया है। And yes, that's it for today. अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, up till then take care, bye bye for now, see ya.